सो हेलो, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूं कि आप लोगों का New Year अच्छा जाएगा। आप सभी को एडवांस में हैप्पी New Year. आज आ, आज के दिन थर्टी फर्स्ट दिसंबर 2023 है, तो ये इस साल का आखिरी वीडियो है। नए साल में हम लोग नए टारगेट्स के साथ, नए गोल्स के साथ जल्दी वीडियो आप लोगों को मिलेगी। सबसे पहले हम बात करेंगे कि हमें कल की एक एक्सपायरी मिलने वाली है जो कि मिड कैप की होगी और Bankex की होगी। तो इन दोनों में हमारी ट्रेडिंग प्लानिंग क्या है, क्या लेवल्स हैं जिनको हम ध्यान में रख करके आने वाले ट्रेड्स को एग्जीक्यूट कर सकते हैं और अपने आप को बचा सकते हैं कहीं भी ट्रैप होने से। तो देखो, अभी मार्केट के लिए जो ऊपर के लेवल्स खुले हैं वो लेवल्स काफ़ी अच्छे हैं। ऑलमोस्ट 10,500 का लेवल है जो कि हमें एक लॉजिकल लेवल दिखता है एंड वो आ सकता है, ठीक है। अब ये लेवल्स आप लोगों का अभी के हिसाब से देखा जाए तो ऑलमोस्ट 100 का लेवल्स है। 391 पे मार्केट बंद हुआ है हमारा फ्राइडे को एंड अभी चल रहा है। उसके बाद हमारे लिए एक सपोर्ट लेवल जो बन रहा है वो है 10,330 का। अगर ये 330 का सपोर्ट लेवल हमारा बनता है तो हम यहाँ से एक बॉटम से बाइंग देखने को मिल सकते हैं। तो इसी के अनुसार हम लोग समझ सकते हैं कि हमारे लिए अगर मार्केट गैप अप या फिर गैप डाउन खुलता है तो हमारी स्ट्रैटेजी क्या हो सकती है। बायर्स एंड सेलर्स के लॉजिक को समझना है, फिर उसके बाद हमारे ट्रेड्स काफ़ी अच्छे हो जाते हैं। देखो, अगर हम लोग गैप अप खुलते हैं और इस लेवल के ऊपर सस्टेन होते हैं, 400 के ऊपर सस्टेन होते हैं, तो हम लोग यहाँ पे लॉन्ग कर सकते हैं, ठीक है। लॉन्ग कर सकते हैं इन द सेंस क्योंकि एक्सपायरी होगी तो आप लोग पुट को सेल करके रख सकते हो with your you know break even जो भी बन रहा है। लेकिन आप लोग कोशिश करना कि अगर हम लोग 400 के ऊपर हैं तो हम लॉन्ग का ट्रेड करेंगे, स्कैल्प करना होगा तो भी कॉल साइड में करने की सोचेंगे। यहाँ से रिट्रेसमेंट वगैरह प्राइस एक्शन ट्रेड करोगे तो वो बात अलग है थोड़ी बहुत, क्योंकि देखो मार्केट में अगर देखा जाए ना तो एक New Year का you know एक छोटा सा हवा रहता है। तो अगर कोई बड़े प्लेयर्स New Year पे कुछ मस्ती करने की सोचे तो फिर मार्केट को बहुत अच्छा खींच करके ले जाएंगे, ठीक है। बाकी ओवरऑल मार्केट में नीचे से खिंचाव है और भी कई सारे न्यूज़ेस हैं और भी कई सारे बेस है जिसकी वजह से मार्केट थोड़ा खिंच सकता है। तो मिड में अगर निफ्टी वगैरह में थोड़ी बाइंग आती है तो मिड में भी बाइंग आना स्टार्ट हो सकती है, मे बी फर्स्ट हाफ से या फिर सेकेंड हाफ से। तो Nifty mid के लिए क्या ध्यान रखना है कि अगर 400 के ऊपर रहेंगे हम लोग तो लॉन्ग करने की सोचेंगे, और यहाँ पे 330 के नीचे अगर हम आते हैं तो सुपर बेरिश आप हो सकते हो। Super bearish in the sense कि 330 का लेवल जो रहेगा वो एक रेजिस्टेंस एंड सपोर्ट लेवल रहेगा, तो उसके नीचे हम लोग पुट का ही प्लान करके चलेंगे एंड वहां से आप लोगों का स्टॉप लॉस भी 330 के आसपास का मिल जाएगा, ठीक है। आप इनके स्क्रीनशॉट ले सकते हो और देख सकते हो। Bankex की बात करते हैं तो मेरा Bankex में प्लानिंग क्या है। Bankex में सिंपल सा प्लानिंग है मेरा, ठीक है। Bankex में सिंपल सा प्लानिंग है क्योंकि देखो बैंकिंग में क्या है ना कि काफ़ी मिक्स्ड चीज़ें चल रही हैं, ठीक है। बैंकिंग की वजह से निफ्टी में भी काफ़ी अच्छी ग्रोथ मिल रही है, साथ ही बैंक निफ्टी को और ऊपर जाने नहीं दे रहा है, ठीक है। तो दोनों ही तरफ के ट्रेड्स आप लोगों को मिल सकते हैं। तो अभी हम लोग बाइंग लेवल पे हैं, ठीक है। ये हम लोगों का 54,200 एक सपोर्ट लेवल बन रहा है और आने वाले ट्रेडिंग सेशन के लिए एक छोटा सा रेजिस्टेंस ये है।
ठीक है, छोटा सा रेजिस्टेंस ये बन रहा है जहां से देखो आप लोगों को फॉल भी देखने को मिला है और ये रेजिस्टेंस लेवल आपका 54,680 का है, यानी कि 700 आप इसे कंसिडर कर सकते हो। अगर आप इस इन लेवल्स के ऊपर जाओगे तो ऑलमोस्ट आप लोगों को 700-750 का रेजिस्टेंस देखने को मिलेगा। तो अभी फिलहाल के लिए अगर फ्लैट ओपनिंग मिलती है, इस रेंज में हम लोग फ्लैट ओपन होते हैं, तो ऑब्वियसली हम लोग थोड़ी सी सेलिंग देख करके ऊपर खींच सकते हैं। ठीक है, कहने का मेरा मतलब ये है कि अगर आप लोग 54,000 के ऊपर रहते हैं, 54,000 का Bankex में लेवल अगर सस्टेन करता है तो हम लोग बाइंग को देख सकते हैं, उसके बाद से हम लोग सेलिंग देखेंगे मार्केट में। तो ओवरऑल अगर आप लोगों को ट्रेड करना है तो ध्यान रखिएगा कि अगर फ्लैट खुलता है तो मार्केट को या तो करेक्ट होने दीजिए या फिर इस लेवल का ब्रेकआउट करने दीजिए। अगर आप लोग लॉन्ग करके चलना चाहते हो, bullish you know trade execute करना चाहते हो, कॉल साइड के ट्रेड एग्जीक्यूट करना चाहते हो। बाकी आप लोग 15 से 20 मिनट का वेट करना, हम लोग लाइव रहेंगे, सारा कुछ डिस्कस करेंगे लाइव भी। बट ये लेवल्स पे आप लोग अगर ट्रेड ना करोगे ना तो ट्रैप होने से बचोगे। ठीक है, इनके ऊपर जाएगा तो छोटा सा स्टॉप लॉस बनेगा, बट हाँ प्रॉपर एक ब्रेकआउट मिलने के बाद ही हमें इधर ट्रेड बनाना चाहिए। लेकिन अगर आप लोगों को नीचे फॉल मिलता है तो उसको छोड़िएगा नहीं, आप लोगों को बहुत अच्छा स्कैल्प मिलेगा और बहुत अच्छे ट्रेड्स यहाँ पे बनने वाले हैं। तो यही मेरा प्लान है, आ, क्योंकि हम लोग इसी को ट्रेड करने वाले हैं। I hope कि आप लोगों को मेरी पूरी प्लानिंग समझ में आई होगी मैं Bankex में क्या ट्रेड करने वाला हूँ। अगर फ्लैट खुलेगा तो मैं ऑब्वियसली थोड़ा सेलिंग का वेट करूंगा और कोई प्राइस एक्शन दिखता है बाइंग का तो फिर वहां से लॉन्ग करके चलने की कोशिश करूंगा। बाकी आप लोग हमसे लाइव भी जुड़ सकते हो, हम डेली लाइव आकर के ट्रेड करते हैं। तो चलो फिर आ, कल लाइव मिलते हैं। बाकी ये वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करिएगा, दूसरों के साथ जरूर शेयर कीजिए। चैनल पर नए हैं, वीडियोस की नोटिफिकेशन चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को क्लिक करेंगे तो आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आ सकेंगी। हम लोग नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं। आप लोगों का दिन शुभ हो। जय हिंद।